कि नमस्कार दोस्तों आज के मिस वीडियो में बात करने वाले हैं पंजाबी इंडिस्ट्री के मशूर आर्टिस्ट Emi विरग के बारे में तो दोस्तों अगर आप लोग भी Emi विरग पाजी के बहुती वड़े वाले फैंस और काफी लंबे समय से Emi Birak Paji के निव सोंग का इंतजार कर रहे हैं तो अब आपका इंतजार खतम होने वाला है क्योंकि Emi Birak Paji का एक निव सोंग आपको बहुत चल देखने को मिलने वाला जी हाँ दोस्तो आपको 2023 में Emi Birak Paji के बैक टू बैक सोंग देखने को मिलने वाले आप तो जानते हैं कि Emi Birak ने पंजाबी इंडिस्ट्री को बहुती सारे सूपर डूपर हिट सोंग दिये हैं और इनके सोंग काफी यादा सूपर डूपर हिट होते हैं और फैंस के द्वारा काफी पसंद किये जाते हैं आपको बता दू कि Emi Birak पाजी ने आज अपने ओफिली अकाउंट इस्टागराम पर अपने न्यू अलबम के बारे में अनौंस किया जी हाँ दोस्तो आपको बता दू कि Emi Birak पाजी के इस अलबम का नाम होने वाला है Layers तो दोस्तो समझ जाओ कि ये काफी अदा अच्छी अलबम होने वाली आपको बता दू कि इस अलबम में आपको पांच सोंग्स देखने को मिलने वाले है Emi Birak पाजी के तो दोस्तो समझ जाओ कि ये एक बहुती बड़ी फैंस के लिए खुशकबरी है Emi Birak पाजी के जो की काफी लंबे समय से इंतिजार करते रहते है Emi Birak पाजी के सोंग का आपको बता दू कि इनकी इस अलबम में म्यूजिक दिया हुआ है जैमीत पाजी ने तो जैमीत का हर एक म्यूजिक काफी खाओ था और जैमीत पाजी के हर एक म्यूजिक केもし द्वारा काफी आदा पसंद किया जाता है वहीं दोस्तो अगर हम लेयर सांग के लिरिक्स के बाद करते तो आपको बता दू कि इस आल्बम के लिरिक्स को लिखा हुओ है रोनी अंजली और गिल मुच्छारी ने आप तो जानती हैं कि इनके लेरिक्स काफी ज़्यादा अच्छे होते हैं और फैंस के द्वारा काफी ज़्यादा पसंद भी किये जाते हैं तो दोस्तों हम तो यहीं चाहेंगे कि जब भी आप लोगों को एमी बिरिकपाजी की लेर् हर एक सोंग को काफी ज़्यादा प्यार दिया है उसी तरह इनकी इस लेयर एल्बम के पांच गाने को भी पहले की तरह काफी ज़्यादा प्यार करना और इनके हर एक गाने को काफी ज़्यादा सूपर डूपर हिट करना आप तो जानते हैं कि काफी महनस से सोंग बनाते हैं विरक पादी और इनका हर एक सोंग फैंस को काफी यादा पसंद आता है उसी तरह हमें ये उम्मीद है कि इनकी ये एलबम भी आपको काफी यादा पसंद आने वाली है तो दोस्तों अगर आपको हमारे चैनल पर ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को जरूर करें धन्यवाद दोस्तों